Premature grey hair की प्रॉब्लम हो रही है, वक्त से पहले आपके बाल सफ़ेद होने लग गए हैं और आप डाई लगा लगा कर अपने बालों का सत्यानाश कर चुके हैं। बाल बहुत ज़्यादा हवा जैसे पतले हैं, कोई हेयर स्टाइल नहीं होता है, तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। बालों में कंडीशनिंग नहीं है, बालों में ईची स्कैल्प की प्रॉब्लम है, डैंड्रफ बहुत ज़्यादा है, घुंघराले बाल हैं, या फिर बालों को आप कलर करना चाहते हैं नेचुरल तरीके से और नेचुरल एक डाई ढूंढ रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि आप जो अपने बालों में hair dye लगाते हैं उसका क्या असर आपकी स्कैल्प पे होता है? वो डाई में अमोनिया और बहुत ज़्यादा हाई सल्फेट होता है जो आपकी स्कैल्प के अंदर तक जाकर आपकी स्किन पर रैशेज, स्किन कैंसर पैदा करता है। और आप ये अमोनिया वाला डाई आराम से लगाते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा हाई अमोनिया होता है जो बालों को और भी ज़्यादा सफ़ेद करता है, बालों की लंबाई को कम करता है, बालों को पतला कर देता है, यहाँ तक कि आपके बालों की ग्रोथ को रोक देता है, ईची स्कैल्प कर देता है। जो लोग डाई लगाते हैं उनको इस प्रॉब्लम का अच्छे से पता होगा कि डाई जो लगाने से हमारे बालों पे क्या होता है। अगर हम उसी तरफ से बात करें कि हेना आपके बालों पर क्या करता है, हेना आपके पतले बालों को मोटा दिखाता है, बालों को रंगने का, डाई करने का काम करता है, साथ ही बालों की ग्रोथ को इन्हेंस करता है। इंचेस में बाल बढ़ने लगते हैं जिनके दो मुँह हैं और बहुत पतले बाल हैं जिनसे कोई भी हेयर स्टाइल आप नहीं कर पाते हैं, तो आप हिना पैक लगाना स्टार्ट कर दें। हिना पैक से आपके बालों की लेंथ तो बढ़ती है, बालों को डाई और कलर भी मिलता है, मनचाहा कलर आप दे सकते हैं, जैसा आज मैं आप लोगों को बताऊंगी। उससे आपके बालों में ग्रोथ भी होगी, बालों में घनापन भी आएगा, साथ ही आपके बालों में एक अच्छा सा कलर भी आएगा। बालों की लेंथ को बहुत इन्हेंस करता है, आपके बाल इंचेस में बढ़ेंगे अगर आप इस पाउडर का अपनी मेहंदी के साथ यूज़ करेंगे। ये स्पेशल पाउडर होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव आपके बालों के लिए। लास्ट में मैं इसके बारे में आपको ज़रूर से बताऊंगी कि ये आखिर बायोटिन पाउडर बनाना कैसे होता है। पहले इसके तरीके को हम जान लेते हैं कि इस पाउडर को हमें किस तरह से अपनी मेहंदी में ऐड करना है। तो हमें भर करके इस दो चम्मच पाउडर को अपने बाउल में ऐड करना है। छोटी लड़कियों के लिए ये हेयर ग्रोथ मास्क बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होने वाला है, क्योंकि छोटी लड़कियों का बाल जो है जल्दी से बढ़े, इसलिए हम ये बायोटिन पाउडर यूज़ करेंगे और इसकी रेसिपी को जानेंगे वीडियो के एंड में, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहना। तो अब हमें इसमें यूज़ करना है बहुत ही ज़्यादा हॉट वाटर, ताकि हम ये सारी चीज़ें अच्छे से सोक कर सकें। तो आप देख सकते हैं कि ये गर्म पानी है जिसको हमें इसमें ऐड करना है और ऐड करते ही इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। इसको हमें अच्छी तरीके से सोक करना है और फिर ये सारा बायोटिन पाउडर अपना एक्सट्रैक्ट खुला करके इस पानी में छोड़ देगा। तो इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से जेल फॉर्म में है, आप देख सकते हैं। इससे केराटिन स्मूथ टेक्सचर भी आपके बालों को मिलेगा, ग्लॉसी और चमकदार बाल होंगे। बालों की लेंथ आप वाकई में इस बायोटिन पाउडर के साथ अपनी डाई के साथ मिलाकर इस तरह से लगाएंगे तो बालों की लेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। जितने पेस्ट को हमने बनाया है, तैयार किया है, अपने एक एम्प्टी जार में या बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है अच्छी तरीके से। आप देख सकते हैं इस तरह से इसका टेक्सचर है। फिर हमें ऐड करना होगा इसमें थोड़ा सा पानी।
ये चीज़ आप फेंकनी नहीं है, इसी को अच्छी तरीके से आप घोल घाल कर बिल्कुल हर चीज़ इस्तेमाल हमें करनी है। और ये थोड़ा सा लिक्विड ही हमें करना है ताकि हमें और भी चीज़ें इसमें जो ऐड करनी हो तो अच्छी तरीके से सारी चीज़ें मेल्ट हो जाए इसमें और कोई भी गुठली या गांठ ना हो। तो अब हमें इसमें ऐड करना होगा एक लेमन, जो कि बहुत ही शाइन आपके बालों में प्रोवाइड करेगा, डैंड्रफ को ख़त्म करता है और बालों को बहुत अच्छे से नरिश्ड करता है, एक शाइनिंग और कंडीशनिंग का काम करता है। लेमन आपके बालों की ग्रोथ के लिए भी अच्छा माना जाता है और जितने भी आपके स्कैल्प में इची स्कैल्प की प्रॉब्लम है, डैंड्रफ बहुत ज़्यादा है, खुजली होती है और शाइन नहीं है बालों में, रफनेस बहुत ज़्यादा है, तो ये सारी चीज़ों को ख़त्म करता है। इस तरह से हमें इसके पल्प के साथ एक लेमन को ऐड कर देना है। इसके बाद हमें ऐड करना होगा अपनी मेहंदी को। आप मेहंदी किसी भी पाउडर को ले सकते हैं, जो आपको अच्छी लगती हो वो ले लीजिएगा। मैंने यहाँ पर नुपुर मेहंदी का यूज़ किया है क्योंकि ये मुझे सूट करती है और बालों के लिए अच्छे रिजल्ट इसके आते हैं और आसानी से अवेलेबल है। तो इस तरह से मैंने इसके तीन सैशे को लिया हुआ है। आप अपनी पसंद की कोई भी मेहंदी ले सकते हैं। अगर आपको नेचुरल हेना मिल जाती है तो उसके रिजल्ट तो और भी ज़्यादा अच्छे होने वाले हैं। तो अब इन सारी चीज़ों को हमें इस बायोटिन पाउडर में अच्छे से मिलाना है ताकि कोई भी लम्स ना रह जाए। पहले सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे और देखेंगे कि पानी की रिक्वायरमेंट कितनी है। अब हमें इसमें ये जो गर्म पानी बचा हुआ था इसी को ऐड करना है और फिर इसको अच्छे से मिक्स करना है। फिर भी अगर हमारा पेस्ट थोड़ा सा थिक होगा तो कोई मसला नहीं है, बाद में ऐड किया जा सकता है। इसको हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है ताकि सारी चीज़ें एक साथ हो जाए, अच्छी तरीके से मिल जाए और सब चीज़ों की गुडनेस हमारे बालों को मिल सके। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब my channel और बेल आइकन को ज़रूर ऑल पे सेट कीजिएगा, जिससे कि वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और अपने प्यारों में भी शेयर करना मत भूलिएगा। बहुत मेहनत लगती है आप लोगों के लिए वीडियो तैयार करने में। इस कंडीशन पर पानी हमें थोड़ा सा और चाहिए होगा, तो इस तरह से हमें और पानी इसमें ऐड कर लेना है, क्योंकि ये जो बायोटिन पाउडर है अच्छी तरीके से और भी ज़्यादा फूलेगा, अभी और भी ज़्यादा न्यूट्रिशंस अपनी छोड़ता ही रहेगा, क्योंकि ये बहुत अच्छे से फूलने के बाद जो आपके बालों की ग्रोथ करेगा, तो जब तक ये फूलेगा नहीं अच्छे से आपके बालों की ग्रोथ कैसे होगी फिर। तो हमें इसके लिए अच्छी तरीके से इसको मिक्स करना है और पानी की रिक्वायरमेंट जैसे जैसे होती जाएगी हम इसमें ऐड करते जाएंगे। आप इसका अंदाज़ा खुद से लगाकर इसमें पानी को ऐड कर लीजिएगा। तो जी ये आपका हेयर मास्क hair dye बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसकी लगाने की एप्लीकेशन की हम बात करते हैं। तो आपके बाल बिल्कुल शैम्पू किए हुए होने चाहिए, सूखे होने चाहिए। उसमें आपको थिक सी लेयर अप्लाई करनी है, बालों की जड़ों से लेकर सिरों तक आपको इसको लगाना है और बालों को आपको तीन घंटे तक चार घंटे तक ऐसे ही छोड़ देना है और फिर आपको सादे नॉर्मल पानी से इसको धोना है, शैम्पू फिर आपको नहीं करना है। रात में जब बाल बिल्कुल आपका ड्राई हो जाए तो गुनगुने तेल से आपको अच्छे से सर की मालिश करनी है, मसाज देनी है और जूड़ा बनाकर सो जाना है। नेक्स्ट डे आप किसी हर्बल शैम्पू से अपने बालों को धो लीजिएगा और फिर इसके रिज़ल्ट यहाँ आकर मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप कभी डिसअपॉइंट नहीं होंगे, क्योंकि ये हेना पैक आपके बालों की हर बीमारी के लिए एक इलाज है।
आपके बालों में डाई लगाने को अलग से बिल्कुल मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ये बालों को बहुत लंबाई देगा, बालों को घना करेगा और उन लोगों को बहुत अच्छा लगेगा ये हेयर पैक जिनके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं और कोई भी हेयर स्टाइल उनकी नहीं बनती है, कहीं पार्टी फंक्शन में जाते हैं तो ज़्यादा दिक्कत आती है। तो अब हम चलते हैं कि इस बायोटिन पाउडर को बनाने की तरफ कि किस तरह से इस बायोटिन पाउडर को हमें बनाना है। तो ये बायोटिन पाउडर जो मैंने बनाया है इसमें मैंने लिया है बराबर मात्रा में तीन चीज़ें, यानी कि अलसी, फ्लैक्स सीड्स जिन्हें कहते हैं, फिर हमें लेना है मंगरेल के बीज जिन्हें कलौंजी कहते हैं, और हमें लेना है मेथी दाना यानी कि फेनिग्रिक सीड्स। इन तीनों को बराबर बराबर मात्रा में अच्छे से रोस्ट करके हमने ड्राई फॉर्म में पीसा हुआ है और एक कांच के जार में भरा हुआ है। जब भी मुझे ज़रूरत होती है अपने बालों को न्यूट्रिशंस देने की, बालों की ग्रोथ को बढ़ाने की, तो मैं हर हेयर मास्क में इसका यूज़ आसानी से कर सकती हूँ। इसको आप एवी भी बनाकर अपने हेयर मास्क के तौर पर लगा सकते हो। जी मेरे कहने से इस हेयर डाई मास्क को, बायोटिन हेयर मास्क को ज़रूर से बनाइएगा। ये हेयर डाई कंडीशनिंग का काम करेगा, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, बालों की ग्रोथ बढ़ेगी, बालों में एक अच्छा सा कलर, एक अच्छा सा टिंट आएगा। जिस तरह से आप चाहते हैं अपने बालों को लहरा सकते हैं इसके बाद। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी बहुत ही अच्छे से टॉपिक को कवर अप करते हुए। तो childrens and girls, bye bye.